साधू जी, साधू जी, ओ साधू जी, सरदार जी को भेद दो आप, तुष्टी आजाओ जी, बहुत चतरों बदमास हो, मीडिया वाले तो नोई, हाँ जी, जै हो, बेठो जी, कहां से आये हैं आप, मिरा रोड मुंबे से हैं, आपकी मंडली बहुत चाटी ले रही थी आपक और हमारी नजर की बोचिंग में थे बाई फाई में आप, जैसे आप बहुत पहले आप हमारी चड़्चा कर रहे थे ना, चार पांच बार मित्र मंडली के साथ के यार मैंने कनफर्म तो नहीं किया, पर देखा बाबा को बहुत है, और आप जब आने के पहले थे तो बोले आज मैं नजदीक से चेक करूँगा, मैंने सेटिंग बना रखी है, यह बात हैं जब तुम कर रहते तब हमारा बाई फाई में भर रहीं थी नककटा, यही बात हुई तुम्हारी, यही बात कर रहे थे आने के पहले, अब तुम बिचार करो के हमारा बाई फाई कितना यहां तुमने यह बात हैं तो बता ही नहीं किसी को, नहीं बता है किसी को, राम, सीतराम पूछिये क्या बात, नजदीक आजाओ थोड़ा, पूछो जी, गुरुजी कुछ समय से मेरे बच्चों की तबियत बहुत खराब रहती है, और मेरी माता जी की भी बहुत तबियत कुछ समय से खराब रहती है, और पूछो, बहुत कमजोर हो गई हैं वो, तो इसके लिए म हमने ऐसा लिखा, गुरु कृपा होगी, मा बहुत परेसान है, जिनके बारे में पूछने आए, पूरे सरीर में उनको दर्द बना है, गुटनों में दिक्कत इनफेक्शन भी बन गया था, पूर्व में बरतमान में आरा में लेके खून की कमी है, आर्थिक तंगी भी बनी पैर की दिक्कत, उसमें इनफेक्शन निकला, बरतमान में हाट की समस्या एक बच्चे को बनी हुई है, जिससे परेसान है, पूर्व आराम धाम से लगेगा, तोटका का प्रभाव है, जिसे कहते नकरात्मक उर्जा, नकरात्मक उर्जा लग गई है, नजर धीट बैठ बात है, जै श्री राम, जै श्री राम, जै बातें एकदम सही, एकदम सही कुरुजी, एकदम सही, अच्छा हमने इसमें तारीक भी डाली, क्या माँ दोहजार अठारा से परेशान शुरू हुई, जी हाँ, सत्रा के लाष्ट, अठारा प्रारंब जन्वरी के महिना में, चार तारीक को पिसे इस दिक्कत शुरू हुई थी, निउव येर के बाद, जी हाँ, वो हस्पिताल में अड्मिट थी, थी, वहाँ से पर ज़्यादा समस्या बड़ी, इसके बाद 2020 बहुत खतरनाक निकली, 21 बहुत खतरनाक निकली, 22 में कुछ दिन आराम और फिर दिक्कत बनी लाष्ट में, बरत्मान में अभी ठीक हैं, लेकिन कमजोर बहुत हैं, बजन घट गया है, कमपन बन रहा है, चलने में दिक्कत हापी भर जाती है, क्या ये समस्या शुरू है, क्या ये सभी बात हैं सत्त हैं, तो टोटका भी सत्त हैं, नकरात्मक उर्जा भी सत्त हैं, और ये कटेगी सकरात्म कूर्जा जो बागेश्वर बाला जी जिनकी पेड़ना से हम ये बता पाए तुम उनसे जड़ो जाओ तुम्हारा बालबा का कोई भी दुस्मन नहीं कर पाएगा आशिरबाद है बलकि ये टोटका ये नकरात्म कूर्जा बरबाद करने के लिए किया गया है लेकिन नहीं चलेगा जैसी हराम अच्छा एक बात हो माइक नीचे रख लीजिए ये नाम को बताना तो नहीं चाहिए पर आप पर लीजिएगा मात ये चीज बहत बार-बार आ रही है ये हो सकते हैं कर ये एक इह है फिर्फ इसका प्रियोक पहले किया है ये नहीं कि दोबरा टोटका है ये ही पीछे लगें तो पिलीज सावधाण बहुत बहुत शुक्रिया गुरुजी नाम बताना नहीं हमारे बारे में बताना नहीं हमने सिर्फ सावधान करने के लिए आपको क्योंकि इनको घर पर ये भी कह देते हैं या इसका ला भी कर शकते हैं ये भी कह देते हैं मौन रहना, चुप रहना, जाओ ठीक होंगे यह गारंटी, आशिर्वार, जाए, साधू जी, साधू जी, साधू जी,